आज मैंने बनाई है पापड़ की सब्ज़ी, जो कि सही सब्जियों को भी इसने टेस्ट के अंदर पीछे छोड़ दिया है और इसको मैंने बहुत ही शानदार व टेस्टी तरीके से बनाई है। चलिए मैं इसकी recipe शेयर करता हूँ आपके साथ। सबसे पहले मैंने कुछ अच्छी क्वालिटी के पापड़ यूज़ में लिए हैं, जो मैंने मूंग दाल के पापड़ लिए हैं। फिर मैंने गैस को ऑन किया और उस पर एक बर्तन लिया, फिर मैंने उसमें ऐड किया अच्छा कुकिंग ऑयल और उस ऑयल को मैंने गर्म किया। गर्म होने के बाद मैंने पापड़ को फ्राई किया। ये मैंने एकदम फुल आंच पे तेल या ऑयल को गर्म करने के बाद पापड़ फ्राई किया ताकि पापड़ एकदम अच्छे से फ्राई हो और पापड़ को फुल आंच पे गर्म करन, तेल गर्म करके फ्राई करने से बिल्कुल भी पापड़ के अंदर तेल नहीं रहेगा, एकदम ये सूखे सूखे फ्राई हो जाएंगे। फिर मैंने पापड़ फ्राई करने के बाद एक बर्तन में तेल झाड़ कर उनको निकाल दिया और कुछ इसी प्रकार मैंने सभी पापड़ों को इसी प्रकार मैंने फ्राई किया है और एकदम सूखे सूखे टाइप में मैंने इन पापड़ों को फ्राई करके तैयार किया है। ये देख सकते हो आप। और इसी प्रकार हम सारे पापड़ फ्राई करेंगे। और ये देखो आप कितने मैंने एकदम अच्छे से पापड़ फ्राई किए हैं। ये देखो इन पे बिल्कुल भी ऑयल नहीं दिखाई दे रहा है, एकदम सूखे और शानदार फ्राई हुए। फिर मैंने तीन चार हरी मिर्च ली और उनके ऊपर से डंडी हटा दी। डंडी हटाने के बाद मैं इनको देसी तरीके से इनको मैं बांट कर तैयार करूँगा, इनका पेस्ट बनाऊँगा। बिना मिक्सी के सहायता से मैं इनको देसी अंदाज में बांट कर बनाऊँगा, क्योंकि इसका जो टेस्ट होता है वो बहुत ही शानदार व लाजवाब होता है और ये शरीर के लिए भी बहुत ही अच्छा व लाभदायक होता है, क्योंकि मशीनों द्वारा तो हम करते ही हैं, लेकिन कुछ इस प्रकार हम देसी स्टाइल में बनाकर खाएंगे तो उसका टेस्ट जो है वो नेक्स्ट लेवल का होगा और इसका टेस्ट बहुत शानदार होगा। और कुछ इस प्रकार मैंने सारी मिर्चों को तैयार किया है और एक कटोरी में निकाल लिया। फिर मैं इसके बाद में एक कटोरा लूँगा, उसमें दही लूँगा, फिर उसमें ऐड करूँगा एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच पीसे हुए अच्छी क्वालिटी के धनिए, धनिया पाउडर। इन सबको डालकर मैं ऐड करके इनका अच्छे से पेस्ट बना लूँगा, दही के अंदर सबको मिक्स कर लूँगा। एक बात आप ध्यान रखना कि नमक, मिर्ची, हल्दी दाना हमें बेस्ट वे अच्छी क्वालिटी का उपयोग करना चाहिए, क्योंकि सबसे ज़रूरी है जो है हमारा शरीर, क्योंकि सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो पहला सुख निरोगी काया, इसलिए हर एक चीज़ को अच्छी क्वालिटी का यूज़ करना है। फिर मैं गैस ऑन करूँगा, उस पर कढ़ाई लूँगा, कढ़ाई में मैं अच्छी क्वालिटी का तेल यूज़ करूँगा, उसमें जीरे का और राई का झोंका लगाऊंगा। झोंका लगाने के बाद मैं इनको पका लूँगा एक मिनट से कम। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा बांटी हुई हरी मिर्च और इस हरी मिर्च को मैं पकाऊंगा। इसमें आप लहसुन प्याज ऐड कर सकते हो अगर आपको लहसुन प्याज अच्छा लगता है खाने में तो। मैंने लहसुन प्याज ऐड नहीं किया है क्योंकि आज मंगलवार है और मंगलवार के दिन मैं लहसुन प्याज नहीं खाता हूँ। आप ऐड कर सकते हो अगर आपको लहसुन प्याज बढ़िया हो। हरी मिर्च पकने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगा दही का पेस्ट। दही का पेस्ट ऐड करने के बाद मैं इसको अच्छे से पलटे की सहायता से हिलाऊंगा, क्योंकि नहीं तो दही फट जाएगा। और इसकी मैं बनाऊंगा अच्छी सी ग्रेवी, और जितनी शानदार पककर ये ग्रेवी तैयार होगी उतनी स्वादिष्ट हमारी सब्जी बनकर तैयार होगी।
फिर एक उबल आने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगा नमक और एक चम्मच नमक, फिर थोड़ा सा हींग। इन सबको मैं एक बार उबाल आने के बाद ऐड करूँगा क्योंकि इसका स्वाद जो है वो और भी ज़्यादा बनेगा। फिर मैं इसमें ऐड करूँगा गुनगुना पानी। एक बात और याद रखना आप कि किसी भी सब्ज़ी की ग्रेवी में ठंडा पानी यूज़ नहीं करना है, पानी को गुनगुना करके ही उसमें यूज़ करना है ताकि जो सब्ज़ी का जो टेस्ट है ना वो उन्नीस बीस ना हो और जैसा हम बनाए वैसा का वैसा रहे इसलिए। फिर मैं अच्छे से उसको उबाल कर ग्रेवी को तैयार करूँगा। ग्रेवी तैयार होने के बाद मैं पापड़ को छोटे छोटे साइज़ में टुकड़े करके उसमें ऐड करूँगा। आप चाहो तो बड़े रख सकते हो, आप चाहो तो एकदम बारीक भी कर सकते हो, लेकिन मैं कुछ थोड़े बड़े बड़े उनके टुकड़े करके ऐड करूँगा। और इस ये सब टुकड़े ऐड करने के बाद पापड़ के मैं इनको अच्छे से मिलाऊँगा, मिक्स करूँगा पलटे की सहायता से ग्रेवी के अंदर और इसको एक दो मिनट के लिए पकाऊँगा, जिससे सब्ज़ी और स्वादिष्ट बने और टेस्टी बने। मैं आपको एकदम आसान सरल तरीके से बताता हूँ, ये ज़्यादा कुछ नहीं होता है, इसी तरह ही बनती है सब्ज़ी। ये जो ज़्यादा कुछ ऐसे कुछ अजी अलग अलग करके बताने से कोई सब्ज़ी टेस्टी थोड़ी बनती है, सब्ज़ी तो सब्ज़ी की तरह ही बनती है। तो एकदम नॉर्मल तरीके से बताता हूँ ये और ये और इसी प्रकार हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। फिर मैं इस पर ढक्कन लगा कर रख दूँगा, एक दो मिनट तक भाप लगाएंगे। फिर हमारी ये जो सब्ज़ी तैयार हुई है ना, ये फाइव स्टार होटलों की सब्ज़ी भी इसके आगे फेल है, इतनी शानदार बनकर ये तैयार हुई है। और मैं तो स्पेशल सब्ज़ी बनाता हूँ इसलिए मुझे पता है। आपके लिए बॉल्स तैयार है। आपका दिन मंगल हो, आप अपना ध्यान रखें और मुझे सपोर्ट करें, कमेंट करें। धन्यवाद।